हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल Chopra Vlogs और मैं हूं Harsahay chopra। दोस्तों, इंसान चाहे तो क्या नहीं कर सकता है। इस वीडियो में हम ऐसे ही एक छात्रा की बात करेंगे जिसने Bds करने के बाद ips एग्जाम में 147वीं रैंक हासिल की थी। बहुत से ऐसे नीट की प्रिपरेशन करने वाले स्टूडेंट होंगे जिनका सपना ias ips officer बनने का होगा। तो इस वीडियो के जरिए आपको मैं ऐसा ही उदाहरण बताऊंगा जिसने ये काम करके दिखाया है और आप भी ये काम आसानी से कर सकते हैं। अगर आपका सिलेक्शन नीट में हो जाता है, आप MBBS Bds कंप्लीट कर लेते हैं तो उसके बाद भी आप सिविल सर्विसेज की तैयारी करके सिलेक्शन पा सकते हैं। आप ये जागरण का न्यूज़ आर्टिकल देख रहे हैं, यूपीएससी रिजल्ट 2018, इस महिला एएसआई की बेटी बनी ips, पहले ही प्रयास में हासिल की 147वीं रैंक। दिल्ली पुलिस में तैनात महिला एएसआई की बेटी पूजा गुप्ता ने अपने पहले ही प्रयास में यूपीएससी की ओर से आयोजित सिविल सेवा परीक्षा में सफलता का परचम लहराया है। उन्होंने परीक्षा में 147वीं रैंक हासिल की है। शुक्रवार को घोषित हुए परीक्षा के परिणाम में पूजा अपना नाम देखकर बेहद खुश हुई और बचपन से ips बनकर देश की सेवा करने के सपने को साकार होने पर बेहद उत्साहित भी है। इस शानदार उपलब्धि की जानकारी मिलते ही उनके त्रिनगर स्थित आवास पर बधाइयां देने वालों का सिलसिला थम नहीं रहा है। 25 वर्षीय पूजा ने बताया कि इस सफलता में उनकी कठिन मेहनत, निरंतर अभ्यास के साथ उनके पूरे परिवार का भरपूर योगदान है, लेकिन सबसे बड़ा योगदान उनकी मां रेखा गुप्ता का है, जो वर्तमान में उत्तरी जिले के पुलिस नियंत्रण कक्ष में बतौर एएसआई तैनात हैं। वह बताते हैं कि पुलिस अधिकारी बनने की प्रेरणा बचपन में अपनी मां की वर्दी को देखकर मिली। ऐसे में उन्होंने इसे अपना लक्ष्य बनाया। पूजा ने बताया कि उन्होंने 12वीं की पढ़ाई करने के बाद रोहिणी सेक्टर 15 स्थित ईएसआईसी अस्पताल व मेडिकल कॉलेज में 2012 में BDS कोर्स में दाखिला लिया था। 2017 में पढ़ाई पूरी करने के साथ ही पूजा ने सिविल सेवा परीक्षा की तैयारी शुरू कर दी थी। ऐसे में जब यह प्रारंभिक परीक्षा में उत्तीर्ण हुई तो उन्होंने जोर शोर से तैयारियां शुरू कर दी और अंत में उन्हें सफलता मिल ही गई। पूजा ने बताया कि उन्होंने मुख्य परीक्षा में मानव विज्ञान का चयन किया था। उन्होंने कहा कि कठिन परिश्रम के साथ लगातार अध्ययन से सफलता हासिल करना मुमकिन है। पूजा की मां रेखा गुप्ता 1990 में दिल्ली पुलिस में सिपाही के रूप में भर्ती हुई थी। पिता राजकुमार गुप्ता अकाउंटेंट हैं, वहीं छोटी बहन कृतिका बीएससी सेकेंड ईयर की छात्रा है।
तो दोस्तों, जब पूजा गुप्ता Bds करने के बाद IPS officer बन सकती है तो आप भी अपनों, अपने सपनों को पूरा कर सकते हैं। बस आपको चाहिए एक दृढ़ निश्चय, मेहनत और लगातार पढ़ाई। तो दोस्तों, अगर आप में मेहनत करने का जज्बा है तो आप अपना सपना पूरा कर सकते हैं। अगर आपका सपना ias ips बनने का है तो वो भी आप नीट पास करके MBBS या Bds की पढ़ाई या फिर बीएमएस वेटनरी करने के बाद भी ये सपना पूरा कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये जानकारी थी कि आप अपने जज्बों पर अगर दृढ़ निश्चय करके मेहनत करते हैं तो आप बिल्कुल सफल होंगे। मिलते हैं नई जानकारी के साथ में। वीडियो को लाइक व ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि इस प्रकार के Motivational video हम लेके आते रहते हैं। हम बताते रहते हैं कि छात्र किस प्रकार से पढ़ाई करके एक अपना सफल जो उनका टारगेट है उस तक पहुंचते हैं। तो दोस्तों, नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे आपके साथ। तब तक मैं Harsahay chopra लेता हूं आपसे विदा। नमस्कार।